देता तो सिर्फ पीर फकीर के दर्शन ही कर लो, क्योंकि ये सब एक दूसरे की कड़ी हैं, कड़ी से कड़ी जुड़ती चली जाती है। पीर फकीर आके बैठेगा तो मालिक तो सब में है, आप सब में हैं तो इसका मतलब फकीरों में भी है, सब में ही है। तो आपका ध्यान उधर रहेगा सत्संग के टाइम में, तो धीरे धीरे सत्संग के वचन भी अंदर बैठने शुरू हो जाएंगे। और वचन बैठने लगेंगे तो सेवा में मन लगने लगेगा, सेवा में लगने लगेगा तो सुमरन भी चल पड़ेगा। तो इस तरह से कड़ी स्टेप बाय स्टेप कदम कदम बढ़ते जाओगे तो मालिक की कृपा दृष्टि के काबिल बनते जाओगे। तो संत सिखाते हैं, जीवों को समझाते हैं, हर तरह से समझाते हैं। और जब एक अंत हो जाता है, हद हो जाता है, तो जीव की मर्जी होती है, संतों का काम समझाना है। तो आपका विचार अगर काबू में नहीं है, आपका विचार अगर कंट्रोल में नहीं है।